भारत देश जो काफ़ी प्राकृतिक संसाधनों से भरा हुआ है, जैसे कि कई सारी नदियाँ, समंदर के किनारे उछलती हुई ये मौजें या फिर ये घने जंगल, और इन सब नज़ारों के पास से गुजरती हुई हमारी train. जिन्होंने भी ये रूट में सफ़र किया है वो एक बात ज़रूर बोलेंगे कि आपने अगर इनमें से किसी train राइड का मज़ा नहीं लिया तो इसके बिना आपका भारत दर्शन अधूरा है। तो चलिए, वैसे तो कई सारे प्राकृतिक रूट्स हैं भारत में, पर इनमें से कुछ रूट्स के बारे में जानकारी लेते हैं। Darjeeling. दोस्तों, सबसे पहले लिस्ट में नाम आता है Darjeeling हिमालयन रेलवे का। Darjeeling वेस्ट बंगाल की एक सिटी है जो लेसर हिमालयस में दो हज़ार मीटर की ऊंचाई पर बसा हुआ है। इसमें सफ़र करने पर कंचनजंगा, जो दुनिया की तीसरी सबसे बड़ी माउंटेन रेंज है, उसका मज़ा ले सकते हैं। Nilgiri. Nilgiri mountain railway Tamil Nadu में मेट्टुपलायम से ऊटी वेस्टर्न घाट्स को चीरते हुए निकलती है। बीच में काफ़ी सारे ब्रिजेस और टनल्स आती है जो सफ़र को और खुशनुमा बनाती है। एक इंटरेस्टिंग बात बता दूं कि बॉलीवुड का फेमस सॉन्ग छैया छैया की शूटिंग इसी रूट पे हुई थी और यही वह इंजन है जिससे थॉमस एंड फ्रेंड्स कार्टून के मॉडल असीमा के लिए प्रेरणा ली गई है। Kalka - Shimla. इस रेलवे रूट को ब्रिटिश के टाइम पे क्राउन ज्वेल ऑफ india भी कहा जाता था। यह train करीब बीस स्टेशंस, नौ सौ बारह कर्व्स और एक सौ तीन टनल से होके हुए गुजरती है। ये बात बता दूं कि ये तीनों train रूट यूनेस्को की heritage sites mountain railways of India में शामिल है। Matheran. Matheran एक हिल स्टेशन है जो महाराष्ट्र के रायगढ़ डिस्ट्रिक्ट में आता है। ये वेस्टर्न घाट में आठ सौ मीटर की ऊंचाई में बसा हुआ है, जहां पहुंचने के लिए train रूट को उन्नीस सौ सात में भारत के बड़े व्यापारी सर आदमजी पीरभोई द्वारा बनाया गया था। यहाँ की टॉय train पहाड़ों पे काफ़ी मोड़ लेती हुई प्राकृतिक नज़ारे और स्पेशली पैनोरमा पॉइंट जो सभी माउंटेन रेंजेस का तीन सौ साठ डिग्री व्यू का आनंद देती है। Jammu - Katra. अगर आप बड़ी हाइट पे एक थ्रिलिंग राइड एक्सपीरियंस करना चाहते हैं उसके लिए ये राइड सबसे बेस्ट है। उसके अलावा जम्मू कश्मीर के नेचुरल सीन्स तो देखने को मिलेंगे ही। Mumbai - Goa. गोवा का प्लान बनना मुश्किल है ही, और बन जाता है तो क्या बात है कि डेस्टिनेशन तो बढ़िया है ही, साथ में सफ़र का अलग मज़ा है क्योंकि ये train सी, टनल्स और वाटरफॉल से होके हुए गुजरती है। Mandapam - Rameshwaram. अगर आप ऐसे नज़ारे का मज़ा india में लेना चाहते हैं तो तमिलनाडु के मंडपम से रामेश्वरम को जोड़ता पंबन ब्रिज आपकी ये ख्वाहिश पूरी करेगा, जो दुनिया का लार्जेस्ट सी ब्रिज है।
Bangalore Kanyakumari, और कुछ ऐसा ही एक्सपीरियंस बेंगलोर से कन्याकुमारी की train में मिलता है। Guwahati - Silchar, आसाम की बराक वैली, जतिंगा river से होती हुई ये train अपने आप में ही अनोखी है, जो आपको मेमोरेबल एक्सपीरियंस देती है। Mumbai - Pune, चारों तरफ बस हरियाली और train के सफ़र के दौरान वाटरफॉल्स देखने को मिल जाए तो क्या बात है। ये train रूट ऐसा ही रोमांच देती है। Jammu - Baramulla, ये train रूट कश्मीर वैली को जम्मू से जोड़ता है। इस रूट का मेन अट्रैक्शन पॉइंट होगा ये चेनाब ब्रिज, जो अभी अंडर कंस्ट्रक्शन है, जिसकी लंबाई तेरह सौ पंद्रह मीटर है, जिसमें सत्रह स्पान होंगे और बीच वाले आर्क की हाइट होगी तीन सौ उनसठ मीटर, जो एफिल टावर की हाइट से भी ज़्यादा है। है ना अपना भारत देश सुंदर। आपको इनमें से कौन सा रूट मज़ेदार लगा कमेंट बॉक्स में ज़रूर से बता देना। और आशा करता हूँ कि आपको ये वीडियो पसंद आई होगी और कुछ नई जानकारी मिली होगी। अगर आपको ये वीडियो पसंद आई हो तो लाइक कर देना और अगर इस चैनल में नए हो तो सब्सक्राइब कर देना। धन्यवाद।